पार को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। पार को इंग्लिश में आप अक्रॉस या बियॉन्ड कह सकते हैं। A C R O double S across या B E Y O N D beyond. इसके अलावा किसी चीज़ को पार करना को आप क्रॉस करना कह सकते हैं, C R O double S cross. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि समुद्र के पार का दृश्य देखकर हर किसी को अच्छा लगता है, तो आप कह सकते हैं everyone enjoy seeing the view across the ocean. Everyone enjoys seeing the view across the ocean. या अगर आप ये कहना चाहें कि यह ब्रिज नदी को पार करने के लिए बनाया गया है, तो आप कह सकते हैं the bridge is built to cross the river. The bridge is built to cross the river.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।